Students, good morning. Class six Hindi first twenty two chapter first lecture. बेटा ये एक लोक कथा है, सुनेली के कुआं। चैप्टर का नाम है सुनेली का कुआं। सुनेली एक राजस्थान की एक महिला है, उसके बारे में इस चैप्टर में बताया गया है और उसकी शक्ति के बारे में बताया गया है। चलिए चैप्टर शुरू करते हैं, पढ़ते हैं। राजस्थान और गुजरात की सीमा पर एक गांव था। उस गांव का नाम था बेटा नरसी की ढाणी। तो ये तो मालूम है कि कभी नरसी मेहता वहाँ पे रहते थे और उनकी बहन रहती थी, पर गांव का नाम नरसी की ढाणी ही था। हो सकता उसे कई नरसिंह से बसाया गया हो। भृगुकच्छ का नाम बिगड़ते बिगड़ते भरोच हो सकता है, तो नरसिंह का नरसी हो जाए तो कोई आश्चर्य की बात नहीं है। नरसी की ढाणी मर जाए तेरी नानी। बुढ़ापे की ओर कदम रखते हुए सुनेली पिछले पचास वर्षों से इस गांव को गाली देती आ रही है। ढाणी में केवल पांच परिवार रहते थे। ये सब एक ही परदादा या लकड़दादा की बेल के फल हैं। लगभग चालीस वर्ग किलोमीटर भूमि इन्हीं की है। विभाजन से पहले इसी वंश का एक परिवार गुजरात में लगी अपनी भूमि के सीमांत पर जा बसा था। वहाँ किसी बंजारे ने एक कुआं बनवा दिया था। ये कुआं ही उस परिवार के मुखिया को वहां खींचकर ले आया था। अब वही उसका मालिक हो गया। शेष परिवार उसी ढाणी की गढ़ी में बसे थे। पानी राजस्थान में सबसे कीमती और प्यारी वस्तु क्या होती है बेटा? पानी। वहाँ पर पानी की कमी होती है। कोलकाता, मुंबई जैसे बड़े शहरों वाले क्या जाने पानी कितना कीमती होता है। वैसे पानी के अभाव में ही राजस्थान में पानी की कमी नहीं। राजस्थान की औरतें बड़ी पानीदार होती हैं और राजस्थानी वीरों की तलवारों का पानी तो प्रसिद्ध है, पर बात उस पानी की है जिसे जल कहते हैं और वहाँ का जीवन है। अब वो सुनेली की बात ही लीजिए। सुनेली के बारे में बेटा बताया गया है कि जब वो बहू बनकर आई थी तब उसका रूप सोने सा दमकता था, सोने सा, यानी कि वो बहुत सुंदर थी, तभी तो उसका नाम सुनेली था। अब वो तो वही सोने का रूप ढाड़ी सी झुलसती रेत में तप तप कर कुंदन की बजाय तांबा बन गया था। बेचारी आई तभी से चार चार पाँच पाँच कोस दूर कुआं से पानी ढोकर लाती थी। धूप हो या आंधी हो या तूफान, उसका पानी लाना नहीं रुका। त्योहार के दिन भी उसे बुखार हो तब भी वो पानी लाती थी। तभी तो उठते बैठते उसके मुंह से निकलता था, नरसी की ढाणी मर जाए थारी नानी। इस पानी की दिक्कत की वजह से उस परिवार के जवानों को विवाह के लिए आसानी से लड़की नहीं मिलती थी। हाँ, उन्हीं लड़कियों के शादी ब्याह में कोई रुकावट नहीं। शादी के बाद कोई लड़की ढाणी की ओर पैर करके सोना नहीं चाहती थी। मर्दों का क्या, वे तो अपने ढोरों के साथ इधर उधर वक्त निकाल आते, कभी कोटा बूंदी की ओर, कभी उदयपुर की ओर।
मरना तो गांव की औरतों को पड़ता है। अब जब से ढाणी का भी परिवार बंजारे के कुएं पर जा बसा है, तब से सुनेली का मन ढाणी से उचट गया है और लोग अपने पुरखों की ढाणी को छोड़कर जाना नहीं चाहते। कहते हैं नाक की ओट में परमात्मा छिपा होता है। यही बात सुनेली के साथ हुई। बात ये हुई कि वो एक दिन सुनेली पानी का घड़ा लिए ढाणी की ओर जा रही थी। एक खेजड़े की जड़ में गीली मिट्टी दिखाई दी। ऊंदरों ने बिल बनाया था। ऊंदर किसको कहते हैं? जो बेटा बड़े बड़े चूहे होते हैं उन्हें क्या कहते हैं? ऊंदर। तो ये सोचकर वो आगे बढ़ गई। कुछ दूर जाने पर उसे ख्याल आया कि गीली मिट्टी में तो पानी भी होगा। वो खुशी से झूम उठी और गांव के पास पानी की कल्पना में ही उसे तर कर दिया। वो जल्दी जल्दी घर पहुंची। इस बार घड़ा पनहड़ी पर रखते हुए उसने ढाड़ी को गाली नहीं दी। वैसे उसके अभ्यस्त होठों पर गाली आई जरूर, पर उसने रोक ली, रोक ही नहीं ली, कानों को भी हाथ लगाया और उसे पिछली गालियों का पश्चाताप भी हो रहा था। उसने अपने बेटों को बुलाया और कहा, चलो उठाओ फावड़ा, कुआं खोदेंगे। सुनते ही दोनों हो हो करके हंसने लगे। एक तो दौड़कर नौहरे में पहुंच हंसते हुए अपने बाप से बोला, बाप जी माँ मैं तो पागल हो गई है, बाप जी माँ तो पागल हो गई है। सुनते ही बूढ़ा ठाकुर सहम गया, दाढ़ी काटना बंद करके बोला, क्या कहता है रे? वो बच्चे अपने पिताजी से कहते हैं कि माँ कह रही है कि चलो उठाओ फावड़ा और कुआं खोदेंगे, अब आप ही बताओ सब पागल नहीं तो क्या हो गई है? लड़का बोला। बूढ़े को कुछ तसल्ली हुई, बोला चलो मैं चलता हूँ। घर पहुंचा तो देखा कि सुनेली तैयार बैठी है और पूछने पर कहने लगी कि इस धरती में पानी है और बड़े चूहों ने बिल बनाया है, गीली मिट्टी निकाली है और खोदा जाए तो पानी निकलेगा, चाहे नीचा कितना भी हो। सुनकर बूढ़ा ठाकुर भी हंसने लगा, बोला भगवान ऊंदरे तो सदा बिल बनाते, ऊंदरे क्या बेटा बड़े चूहे, ये कोई नई बात नहीं है, पागल हुई है, घर बैठ यहाँ पानी कहाँ। पर सुनेली तो कुआं खोदने पर तुली हुई थी। उस पर सचमुच कुआं खोदने का भूत सवार हो गया था। बाप बेटों का एक लानत भरी नज़र फेंक फावड़ा कंधे पर रख चल दी खेजड़े की ओर और ठाकुर उसे रोकता ही रह गया। सूरज, अब बेटा आपका ये लेक्चर यहीं तक, अगला लेक्चर कल पढ़िएगा। आप लोग अपना होमवर्क नोट कीजिए। होमवर्क में बेटा ये शब्द अर्थ आपको अपनी नोटबुक पे लिखना है और लिखने के साथ साथ आपको लर्न करना है और ये चैप्टर रीडिंग लगानी है। अगला लेक्चर कल पढ़िएगा। Thank you class.